हेलो बच्चों, हम आज अपना Integration चालू कर रहे हैं। Integration हम जो है बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। हम फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन सबसे पहले करेंगे, उसके बाद सब्स्टिट्यूशन मेथड करेंगे, उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री एक तरीके से एनसीईआरटी के पैटर्न से। भले ही हम चल रहे हैं एनसीईआरटी के पैटर्न से, हमारा CBSE, ICSE सभी बोर्ड का कवर होता रहेगा। और अगर कोई जेईई के लिए, अम, या फिर एनडीए के लिए अपना बेस बनाना चाहता है तो ये उसके लिए भी काम आएगा। लेकिन मेनली मैं बोलूँ तो ये स्कूलिंग लेवल के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कंपटीशन के लिए उतना ज़्यादा नहीं है। कंपटीशन की एक अलग से वीडियो आएगी। तो फिलहाल हम स्कूलिंग लेवल का Integration चालू करते हैं, चाहे वो कोई भी बोर्ड का हो, ठीक है। तो जैसा मैंने बोला कि Integration हम बिल्कुल स्टार्टिंग से स्टार्ट कर रहे हैं, तो सबसे पहला क्वेश्चन यही होता है, आखिर Integration होता क्या है। Integration को समझने का बड़ा बेसिक तरीका यह है, integration is nothing but successive addition. देखो भाई, हमने मैथमेटिकली अलग-अलग चीजें क्यों बनाई हैं, हमने मल्टीप्लिकेशन क्यों बनाया, चीजों को जोड़ने में दिक्कत आ रही थी भाई, 10 को 18 बार जोड़ना एक बड़ा काम है, लेकिन हमें पता है टेन एटीन या वन एट्टी, तो हम डायरेक्ट वन एट्टी आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या करा, एडिशन है, एडिशन से मल्टीप्लिकेशन पे आ गए। लेकिन अब हम मान लो और भी ज़्यादा चीज़ों को ऐड कर रहे हैं, इतनी ज़्यादा चीज़ों को ऐड कर रहे हैं कि मल्टीप्लिकेशन भी उस चीज़ को कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पा रही है। मान लो मैं आप लोगों को इस ग्राफ में जो ये कर्व है, ये कर्व और एक्स एक्सिस के बीच का ये पूरा एरिया निकालने के लिए कहता हूं, आपको ये पूरा एरिया निकालना है। अब ये कोई एक डेफिनेट शेप नहीं है, चलो आपको किसी को लग भी रहा हो पैराबोला है, तो मैं और एक गंदी सी शेप बना देता हूं। अब मैं कह रहा हूं भाई इसका एरिया निकालो, तो इसका एरिया निकालने का हमारे पास एक ही तरीका है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे मान लेते हैं एक बिंदु है, फिर हम मान लेते हैं एक और बिंदु है, फिर एक और बिंदु है, ऐसे जितने भी ये पॉइंट्स हैं हम इन सभी पॉइंट्स का एरिया निकाल के ऐड कर देंगे। अब ये इतने बड़े डायग्राम में ना जाने कितने डॉट्स होंगे, और अगर मैं स्पेस जितनी बड़ी चीज़ों की बात करूँ वहाँ कितने सारे डॉट्स होंगे, तो यार उन सबको ऐड करना, उन सबको साथ में लेना एक बहुत ज़्यादा दिक्कत की चीज़ है। तो उन्हें लगातार ऐड करते रहेंगे तो दिक्कत आएगी। इस कारण अपन लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लिकेशन हमने कोशिश करी, मल्टीप्लिकेशन भी नहीं हुई। तो हमारे भाई उस वक्त के जो मैथमेटिशियंस थे उन्होंने calculus तो बनाई रखी थी, डिफरेंशिएशन वगैरह, उन्होंने कहा कि यार calculus का ही यूज़ करके अपन लोग एक और नई चीज़ बना देते हैं जिससे हम क्या करें, जो ये मल्टीपल चीज़ों को ऐड कर रहे हैं उसमें हमें आसानी हो। तो हमने उससे जो है Integration का आविष्कार कर दिया। ये तो देखो मोटी-मोटी बात होगी कि what is Integration, है ना। लेकिन अगर मैं आपको सही बताऊं, इतना ज़्यादा हमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमें सिर्फ क्वेश्चंस करने हैं, हमें लेकिन समझना है तो ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। लेकिन अगर सिर्फ क्वेश्चंस लगाने हैं तो बस एक चीज़ हमें पता, पता होनी चाहिए Integration के बारे में कि भैया ये डिफरेंशिएशन का उल्टा होता है। भाई ये क्या होता है हमारा? डिफरेंशिएशन का उल्टा होता है। इसके अलावा इसमें कोई भी नई चीज हमें जो है दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, है ना। अगर हम सिर्फ ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट अपने माइंड के अंदर रख लें कि integration is nothing but the opposite of या फिर, अ, कन्वर्स ऑफ या इनवर्स ऑफ डिफरेंशिएशन, हमारे जो है क्वेश्चंस लग जाएंगे। ठीक है, तो जैसा अभी हमने बात करा ये उल्टा होता है, तो यहां से हम स्टार्ट करते हैं आगे का मामला। आगे का मामला क्या है भाई? फॉर्मूले। जैसा कि हमने डिस्कस करा, आज हम जो है formula-based integration करेंगे। कैसा Integration करेंगे? Formula-based integration. ले देखे बेसिक Integration. अगर मैं एनसीईआरटी की बात करूं तो हम पहली एक्सरसाइज की बात करें, लेकिन अगर मैं, अम, ICSE वालों के लिए बात करूं तो हम सेकंड एक्सरसाइज की बात करें। उन, उनकी पहली एक्सरसाइज पता नहीं क्यों ट्रिग्नोमेट्री की है, जबकि पहले हमें बेसिक Integration समझना चाहिए। ठीक है, तो हमारी जो है बिल्कुल बेसिक लेवल पे हम स्टार्ट कर रहे हैं formula-based integration. तो ऑब्वियस सी बात है formula-based integration है तो हमें फॉर्मूले पता होना चाहिए। तो Integration के फॉर्मूले क्या होते हैं, जैसा अभी हमने डिस्कस करा डिफरेंशिएशन के उल्टे। ठीक है, तो मैं यहाँ से पहले रिप्रेजेंटेशन दिखा देता हूँ आपको कैसे रहती है। X की power n dot d x, वही मतलब है इसका कि x की पावर n का अगर हम Integration करेंगे तो क्या होगा। हम यहाँ पे x की पावर n का Integration कर रहे हैं किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में। X की पावर n का Integration किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में। इतनी इतनी सी बात है ना, अगर नोटेशन की बात करें तो इसका फॉर्मूला क्या आ जाता है, x की power n plus one upon में n plus one plus का c। पावर बढ़ जाएगी। डिफरेंशिएशन में क्या था, पावर घटती थी और मल्टीप्लाई में आता था, तो Integration में उल्टा हो जाएगा, इसमें पावर बढ़ेगी और डिवीजन में आ जाएगा। पावर क्या होगी, बढ़ेगी और डिवीजन में आ जाएगा, बिल्कुल उसका उल्टा। ठीक है, इसके बेसिस पे हम एक आधे और फॉर्मूले बना देते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम रूट एक्स का बना देते हैं, हम इसे x की पावर वन बाई टू मान के सॉल्व कर लेंगे। इसका फॉर्मूला बन जाएगा x की पावर, अ, थ्री बाई टू अपॉन में भी थ्री बाई टू, जो कि रेसिप्रोकल हो जाएगा, बचेगा two by three plus c. अच्छा देखो बात यह है कि ये प्लस का सी आप क्या लगा रहे हो भैया, है ना, ये प्लस का सी कहाँ से आ गया भाई, इसका तो कोई लॉजिक ही नहीं है। देखो भाई सारी बात यह है कि हम कह रहे हैं उल्टा उल्टा है, उल्टा। इस बात का मतलब यह है कि अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं कि log x का एग्जाम्पल ले लेते हैं भाई, log x का डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स होता था, तो इसीलिए वन बाय एक्स का Integration क्या है, log x होता है।
ठीक है, ये बात है ना, उल्टा उल्टा ये बात हम समझ पा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझना। Log x का डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स है, इसलिए वन बाय एक्स का डिफरेंशिएशन Integration log x है। शायद मैं उल्टा बोल गया हूँ। Log x का डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स है, इसलिए वन बाय एक्स का Integration log x है। अच्छा, बड़ी अच्छी बात है ये तो। अगर मैं आपसे पूछूं log x plus two का डिफरेंशिएशन क्या है, आंसर वन बाय एक्स है। Log x minus थ्री का क्या है differentiation, one by x. Log x plus one by two का क्या है डिफरेंशिएशन, वन बाय एक्स। तो भाई वन बाय एक्स तो इन सभी चीजों का डिफरेंशिएशन है, तो अगर इसका डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स है तो वन बाय एक्स का Integration ये भी हो सकता है। अगर इसका डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स है तो वन बाय एक्स का Integration ये भी हो सकता है, और अगर इसका डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स है तो वन बाय एक्स का Integration ये भी हो सकता है। ले देखें, हम बोले वन बाय एक्स का Integration इनमें से कुछ भी हो सकता है, मतलब लॉग एक्स के साथ कोई भी एक कांस्टेंट लगा हुआ। तो इस कारण हम अगर बात करें कि वन बाय एक्स का Integration क्या होता है, हम सीधी साधारण भाषा में कह देंगे भैया लॉग एक्स होता है। लेकिन यार प्लस टू वाला भी है, प्लस टू वाला भी है, माइनस थ्री वाला भी है, one plus one by two वाला भी है, क्या करें, अरे प्लस सी लिख देते हैं, कोई भी कांस्टेंट हो चलेगा काम। क्लियर है? ये प्लस का सी कहाँ से आया, कांस्टेंट दिखाने के लिए। प्लस का सी कहाँ से आया, कांस्टेंट दिखाने के लिए। ठीक है भाई, तो one by x dot d x का क्या आ गया, लॉग एक्स प्लस सी। ठीक है, ऐसे ही ए की पावर एक्स का क्या होगा, सॉरी ए की पावर एक्स का आ जाएगा ए की पावर एक्स, वहां मल्टीप्लाई में आता था, यहाँ डिवाइड में आ जाएगा लॉग ए प्लस सी। हमारा ए की पावर एक्स का क्या होगा, ए की पावर एक्स ही रहेगा प्लस का सी। ठीक है भाई, और आगे बढ़े। हाँ भाई, हाँ भाई आगे देखते हैं। तो e की पावर x आ गया। अगर मान लो कोई भी कांस्टेंट है उसका क्या होगा भाई, सिंपल x लग जाएगा। X की पावर जीरो मान लो तो zero plus one upon zero plus one, ठीक है भाई। अगर सिंपल डी एक्स हुआ तो x आ जाएगा, यही मान लो वन यहाँ पे मल्टीप्लाई में है, है ना। साइन एक्स का क्या होगा, minus cos x plus c, ठीक है बेटा, उल्टा हो जाता है यहाँ, वहाँ साइन का कॉस था, कॉस का माइनस साइन था, यहाँ साइन का माइनस कॉस है और कॉस का साइन है, ठीक है। अब ऐसे ही आ, देखो अब बात आ जाती है टेन एक्स का, सेक एक्स का, कॉट एक्स का, कॉसेक एक्स का। वो हम जनरली अगर आप पढ़ें तो पहली एक्सरसाइज में नहीं पढ़ते, है ना, इसे हम थर्ड एक्सरसाइज में सब्स्टिट्यूशन मेथड पढ़ने के बाद पढ़ते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे तो क्लियर है भाई ये वाला फॉर्मूला क्यों आया, क्योंकि कॉस साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस ऐसे कॉस एक्स है, इसलिए कॉस एक्स का Integration साइन एक्स है, तो यहाँ पे तो लिख दिया। लेकिन अगर मैं टेन एक्स का लिख दूं तो टेन एक्स किसी भी चीज़ का डिफरेंशिएशन नहीं होता था, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ फॉर्मूले, है ना, आ, लेकिन कैसे आए कैसे नहीं आए जब हम सब्स्टिट्यूशन मेथड पढ़ लेंगे उसके बाद देखते हैं, ठीक है। तो बाकी ये फॉर्मूला हमारी पहली एक्सरसाइज में इस्तेमाल नहीं होंगे, बट मैं लिख देता हूँ कि आगे हमें यूज होने हैं, तो एक जगह ही लिख लेते हैं। टेन एक्स का क्या आ गया, लॉग सेक एक्स, ठीक है। कॉट एक्स का क्या आ गया, लॉग साइन एक्स। अच्छा, Integration में जब भी लॉग आएगा, लॉग बेटा लॉग के अंदर की चीज मॉडुलस के अंदर लिखनी है, ये बात हमेशा याद रखना। Integration में जब भी हम लॉग बनाएंगे तो लॉग के अंदर कुछ भी लिखेंगे वो हमेशा मॉड के अंदर लिखना है, ये हमेशा याद रखना है। इसके बाद मेरा आता है सेक एक्स का। सेक एक्स का क्या होता है भाई, सेक एक्स का होता है log sec x plus tan x plus c. Sec x के बाद हमारा आता है कॉसेक एक्स, इसका आता है log cosec x minus cot x plus c. Clear है भाई, यहां तक मामला पानी है ना, इजी है चीजें, ठीक है। थोड़ा और आगे बढ़े तो sec square x, sec square x का क्या होगा, सेक स्क्वायर एक्स किस चीज का डिफरेंशिएशन होता था, टेन एक्स का, तो सेक स्क्वायर एक्स का Integration क्या होगा, टेन एक्स। देख रहे हो उल्टा ही चल रहा है सब कुछ।
टेन एक्स हो गया। ऐसे ही कॉसेक स्क्वायर एक्स का माइनस कॉट एक्स हो गया, प्लस का सी ना लगाने का आधा नंबर जाता है। ऐसे ही सेक एक्स टेन एक्स, ये भाई किसका integration, sec x tan x किसका Integration, ओ सॉरी डिफरेंशिएशन होता था सेक एक्स का, तो सेक एक्स टेन एक्स का Integration क्या होगा, सिंपली सेक एक्स। ऐसे ही कॉसेक एक्स कॉट एक्स का क्या होगा, minus cosec x plus c. Clear है भाई, है ना? यहाँ तक मामला पानी सारा समझ में आता है, ठीक है। अच्छा, अब हमारे क्या बचे, हमने अलजेब्रा कर ली, हमने ट्रिग्नोमेट्री कर ली, हमने ये देखो एक्स्ट्रा भी कर लिए फॉर्मूले, है ना। क्या बचा, कुछ बचा क्या? लॉग वाला भी हो गया, है ना, कहाँ गया लॉग वाला, वन बाई एक्स, ये रहा। क्या रह गया, I T F. तो one upon under root one minus x square, इसका आ जाता है sine inverse x plus c या फिर minus cos inverse x plus c. आप अपने क्वेश्चन की सहूलियत के हिसाब से कोई भी फॉर्मूला रख सकते हैं, क्योंकि साइन इनवर्स एक्स का ये फॉर्मूला होता था और कॉस इनवर्स एक्स का भी यही डिफरेंशिएशन होता था, बस माइनस में, तो इसलिए माइनस इधर आ गया, तो ये दोनों फॉर्मूले ही एप्लीकेबल हैं। क्लियर है, ठीक है। ऐसे ही one upon x square dot d x, अच्छा मैंने डॉट डी एक्स नहीं लगाया कुछ फॉर्मूलों में यहाँ, ठीक है। ये मेरा आ गया tan inverse x plus c या फिर नेगेटिव का cot inverse x plus c, ठीक है भाई, हो गया ये। उसके बाद finally one upon x under root x square minus one dot d x, ये मेरा आएगा सेक इनवर्स एक्स, और दूसरा तो आप सभी के माइंड में आ ही गया होगा कॉसेक इनवर्स एक्स माइनस का, ठीक है भाई। formula-based integration है, ये रहे सारे फॉर्मूले, है ना, सारे यूज नहीं होने वाले हैं जो हम क्वेश्चंस करेंगे, बट हाँ मेन मेन बहुत सारे फॉर्मूले यहाँ पे हम यूज करेंगे और आगे तो चलते चलते सारे ही यूज होने वाले हैं। तो क्या करेंगे, इन्हें जल्दी से नोट करेंगे, उसके बाद हम सीधा क्वेश्चंस चालू करते हैं। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है x की पावर e प्लस e की पावर e प्लस e की power x dot d x. देखो एक बड़ी बेसिक सी बात है कि अगर मान लो चीज़ें ये प्लस वगैरह में है, है ना, Integration में टेंशन नहीं लेनी है, सबका अलग अलग हो जाएगा, प्लस में हो माइनस में हो। मल्टीप्लाई में मल्टीप्लिकेशन रूल बाय पार्ट करके एक होता है, वो हम बहुत आगे अभी जाके पढ़ेंगे, डिवीजन रूल कोई है नहीं, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन है, है ना, चालू करते हैं।
ठीक है, मेरे हिसाब से फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है। X की पावर ई, x की पावर एक कांस्टेंट है। अच्छा जी, x की पावर कांस्टेंट है, उसका क्या होगा, x की power e plus one upon e plus one. ठीक है, x की पावर e है तो ये मेरा आ गया x की power e plus one upon e plus one, x की पावर n वाला फॉर्मूला, प्लस e की पावर e, e तो कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट की पावर कांस्टेंट मतलब एक ही कांस्टेंट ही है, जो ये पूरी चीज है वो एक कांस्टेंट है। आप सभी के माइंड में क्लियर होना चाहिए, e की वैल्यू 2.71 होती है, इक्वल नहीं होती, अप्रोक्सीमेटली होती है। 2.71 तो कांस्टेंट ही है। कांस्टेंट वाले में हमने क्या बुद्धि लगाई, मल्टीप्लाई में x लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया बात है। e की पावर x, e की पावर x का e की पावर x प्लस c, e की पावर x को कुछ फर्क नहीं पड़ता है ना। आम, वो है ना, मतलब मीम वगैरह बहुत है e की पावर x के ऊपर, किसके ऊपर ना Integration ना डिफरेंशिएशन, किसी का फर्क नहीं पड़ता, e की पावर x का e की पावर x ही रहता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। Second question, x square minus one का whole square upon x cube dot d x. ठीक है भाई, तो क्या करते हैं यहाँ पे, कभी भी ऐसा क्वेश्चन हो Integration में एक चीज करने के लिए बहुत ज्यादा तैयार रहना। अभी सुन लो ये बात, नीचे वाली चीजें सबके नीचे अलग अलग लेना। फॉर एग्जाम्पल ये एक्स क्यूब है, पहले मैं ऊपर वाले का फॉर्मूला खोल देता हूँ। ये बन गया मेरा एक्स की power four minus two x square plus one. ठीक है, ऊपर वाली चीज का होल स्क्वायर खोला तो हमारा ये बन गया, ऊपर वाली चीज का होल स्क्वायर खोला तो हमारा ये बन गया। ठीक है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन गया। अच्छा, लेकिन क्या आप नीचे वाले एक्स क्यूब का क्या करें भाई, इस चीज के लिए तैयार रहो, बहुत सारे क्वेश्चनों में करना रहेगा। ये एक्स क्यूब सबके नीचे मैंने अलग अलग ले लिया, ये एक्स क्यूब सबके नीचे मैंने अलग अलग ले लिया, ये कटा बचा एक्स, ये कटा बचा माइनस टू बाई एक्स, और ये भाई एक्स की power minus three dot d x. ठीक है, तो एक्स का Integration, यहाँ पे एक्स की पावर क्या है, वन मान लो, अभी हमने डिस्कस करा क्या होगा, ये मेरा आ जाएगा एक्स की power two upon two minus two by x. देखो भाई, जैसे डिफरेंशिएशन में हुआ था, कांस्टेंट मल्टीप्लाई में छेड़ो मत, कांस्टेंट अगर मल्टीप्लाई में है छेड़ो मत, उसे इग्नोर करो, जैसा है वैसा लिखा रहने दो। माइनस का टू मल्टीप्लाई में लिखा है मत छेड़ो, वन बाय एक्स है उसे देखो, उसका लिख लो minus two by log x. ठीक है, मत छेड़ो इन्हें, ये सताए हुए हैं, कांस्टेंट को नहीं छेड़ेंगे हम। बचा एक्स की पावर माइनस थ्री, एक्स की पावर माइनस थ्री का क्या हो जाएगा, माइनस थ्री प्लस वन क्या आता है, माइनस का टू, तो x की power minus two upon minus का टू प्लस का सी, ये बन गया हमारा। उसके बाद हमारा यहाँ पे आ गया x square by two minus two log x, ठीक है, minus, uh, one upon two x square plus c. क्या हुआ, ये माइनस प्लस माइनस हो गया, x की पावर माइनस टू है, नीचे जाके प्लस का टू हो गया, ठीक है। अ, जैसे यहाँ पे था x अपॉन में था x, अ, x की पावर थ्री, ऊपर जाके x की पावर माइनस थ्री हो गया, ऐसे यहाँ पे ऊपर x की पावर माइनस टू, नीचे जाके x की पावर टू हो गया, ठीक है भाई। हमारा थर्ड क्वेश्चन आता है, अ, e की power three x dot d x. Chain rule याद होगा, नहीं पढ़ा तो मैं आपको याद दिला देता हूँ डेरिवेटिव्स के अंदर, मतलब अगर किसी ने नहीं पढ़ा समझा देता हूँ। डेरिवेटिव्स के अंदर हमने चेन रूल पढ़ा था कि भाई e की पावर थ्री एक्स का इन्होंने हमसे Integration पूछा, हमें नहीं पता, हमको नहीं आता भाई e की पावर थ्री एक्स का Integration क्या है, हमें नहीं पता, बात खत्म। पर करना तो क्वेश्चन है, ऐसा तो है नहीं छोड़ देंगे, क्या करें। तो हम क्या करते हैं, हमें e की पावर थ्री एक्स का नहीं पता, बट हमें किसका पता है, e की पावर x का पता है, e की पावर x का पता है, ठीक है भाई। हम क्या कर लेते हैं, जो ये ऊपर वाली चीज है उसको अपने माइंड में हम x मान लेते हैं। ये आपको कहीं लिखना नहीं है, जैसे मैंने नोट कर रखा है वैसे भी आपको नहीं करना, ये सारा का सारा काम दिमाग के अंदर होगा। तो इसे मैंने e की पावर x मान लिया, ठीक है। तो अब क्वेश्चन e की पावर थ्री एक्स नहीं है, क्या है, e की पावर x, x मतलब थ्री एक्स, माइंड के अंदर हो गई ये बात। e की पावर x का क्या आता है, e की पावर x प्लस सी। बस एक चीज ध्यान रखना बेटे, चेन रूल में क्या होता था, फर्दर होता था, जिसे आपने x माना था उसका डिफरेंशिएशन दोबारा होता था। तो यहाँ वहाँ पे क्या होता था, डिफरेंशिएशन मल्टीप्लाई में आता था, पर ये Integration है, यहाँ उल्टा होगा, तो वहाँ मल्टीप्लाई में आता था, यहाँ डिवाइड में आएगा, वहाँ मल्टीप्लाई में आता था, यहाँ डिवाइड में आएगा। और एक चीज का बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे, फर्दर में हम Integration नहीं डिफरेंशिएशन ही करेंगे, फर्दर में हम Integration नहीं डिफरेंशिएशन करेंगे। तो हमने थ्री एक्स को एक्स माना, e की पावर एक्स का गया e की पावर एक्स, फिर जिसे भी हमने एक्स माना था उसका फर्दर डिवाइड में, तो ये आ जाएगा e की power three x upon three plus का सी, ठीक है भाई, है ना। इजी है मामला, Integration कोई हार्ड, हार्ड बात नहीं है, बस मेहनत चाहिए और कंसिस्टेंसी से काम करना है। फोर्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, e की power x square dot d x. Fourth question की तरफ बढ़ते हैं, e की power x square dot d x. अच्छा देखो सेम क्वेश्चन है, है ना, e की पावर एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हमें नहीं पता, नहीं पता, बहुत बढ़िया बात है, मतलब बढ़िया बात तो नहीं है बट मजबूरी है, क्या करें। तो अपन लोग क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर को टी मान लेते हैं, टी नहीं मतलब एक्स स्क्वायर को एक्स मान लेते हैं, जैसे यहाँ काम करा, और जैसा मैंने बोला ये नोटेशन कहीं पे दिखानी नहीं है, माइंड में करना है, ठीक है। ई की पावर एक्स स्क्वायर को एक्स मान लिया, ये क्या हो गया, ई की power x, x square x है ना, तो ई की पावर एक्स, चेन रूल सबको पता होगा डिफरेंशिएशन में, और एक्स स्क्वायर का further plus c, x square का क्या आ जाएगा, टू एक्स प्लस सी। अगर आपने क्वेश्चन कर दिया तो वेरी गुड, ये पूरी तरीके से गलत है। समझ में आ रही है बात? अगर आपने ये क्वेश्चन कर दिया तो ये पूरी तरीके से गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि हम यहाँ पे एक बड़ा छोटा सा नोट डालेंगे, चेन रूल। देखो मैं इंग्लिश में लिख दे रहा हूं क्योंकि भाई तुम्हारे नोट्स हैं, तुम्हें कहीं दिखाने नहीं है, तुम्हें पढ़ के समझना है, तो मैं ऐसी लैंग्वेज में लिखूंगा जो आप बहुत अच्छे से समझते हैं, ठीक है। चेन रूल तभी यूज कर सकते हैं जब फर्दर करने पर एक कांस्टेंट चीज आती हो। शायद ये जब आपको ना दिख रहा हो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जब, है ना, बोर्ड का शायद इतना हिस्सा आ रहा हो, है ना। तो चेन रूल तभी यूज कर सकते हैं जब फर्दर करने पर एक कांस्टेंट चीज आती हो। क्या आती हो? कांस्टेंट चीज आती हो। कांस्टेंट का मतलब क्या है? कांस्टेंट का मतलब भी एक बार समझ लो, independent of x, independent of x. तो भाई यहाँ पे हमने चेन रूल लगाया, फर्दर करने पे क्या आया था? थ्री आया था। अरे बहुत बढ़िया, कांस्टेंट है, तो यहाँ चल गया मामला। बट यहाँ पे क्या आ गया? एक्स स्क्वायर था, उसका फर्दर करने पे टू एक्स आ गया। क्या आ गया? टू एक्स आ गया। कांस्टेंट चीज नहीं आई, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स नहीं आया, इसके कारण ये वाला हमारा गलत हो गया। क्या हो गया? गलत हो गया। तो इस चीज का ध्यान रखेंगे कि भैया चेन रूल आप तभी लगाएंगे जब फर्दर करने पे एक कांस्टेंट चीज आती हो। कैसी चीज आती हो? कांस्टेंट चीज आती हो। अगर कांस्टेंट नहीं आ रहा आप चेन रूल नहीं लगाएंगे। सवाल उठता है कि भैया ये नहीं करेंगे तो क्या करेंगे, ये क्वेश्चन कैसे करेंगे? ले देखे बात यह है कि ये क्वेश्चन कर ही नहीं पाएंगे हम, है ना। हम एक चीज़ हमें माइंड के अंदर रखनी है, Integration. हर एक क्वेश्चन का हम डिफरेंशिएशन कर सकते हैं, बट हर एक क्वेश्चन का हम Integration नहीं कर सकते। ये क्वेश्चन फिलहाल जिस स्टेट में है ये नहीं हो सकता। इसमें मान लो एक एक्स मल्टीप्लाई में आ गया या कुछ और अलग से चीज़ें आ गई, है ना, तो शायद ये क्वेश्चन हो पाए, अदरवाइज फिलहाल it is impossible to solve. Clear है? ठीक है भाई, इतना उतारेंगे। अच्छा वीडियो पॉज कर लेना क्योंकि मैं आप एक सेकंड बाद आपको सारा मिठाई मिलेगा। चलो भाई फिफ्थ क्वेश्चन करते हैं।
थ्री इंटू ई की power two x plus three into e की power four x upon e की पावर एक्स प्लस ई की power minus x dot d x. ठीक है भाई, ये रहा क्वेश्चन हमारे पास, है ना। ई की पावर थ्री इंटू ई की power two x plus three into e की power four x upon e की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स। तो एक बार वीडियो पॉज करके खुद करने की कोशिश करो, है ना। मैं सॉल्व कर रहा हूँ, आप वीडियो पॉज करो, हो जाए तो बढ़िया बात है, स्किप कर दो, नहीं हो पाए तो फिर देखो कैसे होगा। हर क्वेश्चन में यही करो, वीडियो पॉज करो, खुद क्वेश्चन करो, नहीं हो रहा देखो कैसे हो रहा है, हो जाए क्वेश्चन स्किप करो। मैं नीचे टाइम स्पेंड, टाइम स्टैम्प डाल के रखूंगा लगातार कि ये इंट्रोडक्शन है, ये फॉर्मूले लिखे जा रहे हैं, ये जो है पहला क्वेश्चन चल रहा है, ये दूसरा क्वेश्चन चल रहा है, ये तीसरा क्वेश्चन चल रहा है, हर क्वेश्चन का टाइम स्टैम्प डाल दूंगा मैं। तो अगर आपका हो गया सीधा आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे स्किप कर सकते हो, ठीक है। तो पॉज करो, हो जाए तो बढ़िया बात है, ना हो तो मैं तो करा ही रहा हूँ। तो देखो भाई हम क्या कर देते हैं, पहले ई कॉमन ले लेते हैं। अच्छा देखो एक बार ना मैंने एक गलती देखी थी बच्चे की, हमें पता है ऊपर ई की पावर यहाँ, यहाँ ई की पावर टू एक्स है, यहाँ ई की पावर चार एक्स है, ई की पावर टू एक्स कॉमन आ जाएगा, हमें बहुत क्लियरली पता है। एक बार एक बच्चे ने क्या करा था, कॉमन तो लिया है ना, ये बाहर लिख लिया, मतलब इस क्वेश्चन में नहीं, एक और क्वेश्चन था, टेस्ट लिया था मैंने, उसमें ये हुआ था। उसने क्या करा, ई की पावर टू एक्स कॉमन, मतलब एक एक्स वाली चीज कॉमन ली और बाहर लिख ली। ये नहीं करना बेटे, Integration में, Integration के सिंबल के बाहर सिर्फ कांस्टेंट जा सकता है, एक्स की वाली चीजें हमेशा Integration के सिंबल के अंदर ही रहेंगी, आप उन्हें बाहर नहीं निकाल सकते। ये बात अपने माइंड के अंदर क्लियर कर लीजिए, ठीक है। तो ये तो बाहर नहीं आएगा, हमारा थ्री ज़रूर बाहर आ जाएगा, इसकी दिक्कत नहीं है। ई की पावर टू एक्स मैंने लिया कॉमन, यहाँ पे बचा वन, यहाँ पे बचा ई की पावर टू एक्स, नीचे देखते हैं क्या बचा। ठीक है, नीचे तो ये वाली चीज़ है, ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स क्या हो जाएगा, वन अपॉन ई की power x dot d x. Three e की power two x plus one upon e की पावर टू एक्स, ये इधर आ गया, ये आ गया ई की power two x plus one upon e की power x dot d x. देखो भाई इन चीज़ों में कौन कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, बच्चों को समझने में बड़ी दिक्कत आती है। आप बस ये देखो मेन फ्रैक्शन कौन सा है, मेन फ्रैक्शन है ये वाला, ठीक है। तो ये हो गया मेन फ्रैक्शन। इसके नीचे क्या, ये रही दो चीज़ें, है ना, ये हो गया सी, ये हो गया डी। इसके ऊपर क्या देखो एक ही चीज़ है, इसके ऊपर क्या एक ही चीज़ है, तो इस एक चीज़ को मैं ए बोल दे रहा हूँ, दूसरी चीज़ तो है नहीं, पर दूसरी चीज़ हम क्या मान लेते हैं, दूसरी चीज़ हम वन मान लेते हैं, है ना, दूसरी चीज़ हम वन मान लेते हैं। तो क्या होगा हमारा, ये वाली चीज़ यहाँ आ जाएगी और ये वाली चीज़ यहाँ आ जाएगी। तो ऐसे ही हमारा सी वाला जो है इसके नीचे जो वन है ये वो उसके पास आएगा, ये वाला ऊपर जाएगा। तो भाई मेरा क्या बना, थ्री ई की पावर टू एक्स के साथ ई की पावर एक्स वन प्लस ई की पावर टू एक्स अपॉन ये नीचे वाले वन के पास गया ई की power two x plus one dot d x, ये कट गया। यहाँ पे मेरा क्या बचा, ई की पावर थ्री एक्स, ये मिटा दे रहा हूँ मैं। यहाँ पे मेरा बचा थ्री इंटू ई की power three x dot d x. सब कुछ काटा पीटी हो गई, सबको पता है सेम बेस पावर है, two x plus x three x हो गया, डॉट डी एक्स मल्टीप्लाई में थ्री है। अब सबको पता है ई की पावर थ्री एक्स का क्या आएगा, ई की power three x, three x का फर्दर थ्री प्लस सी, ये कट गया, बचा ई की power three x plus c. हो गया क्वेश्चन, बिल्कुल भी हार्ड नहीं था, बहुत ईजी था, है ना भाई। बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है, वो तो देखो लगाना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि हम छोटी क्लास के क्वेश्चन कर रहे हैं, Integration है, थोड़ा बहुत तो दिमाग लगाना पड़ेगा ही, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, थोड़ा सा पॉज आया उसके लिए सॉरी, मेरा जो है माइक का प्लग निकल गया था। क्वेश्चन है ई की power three a log x plus e की power three x log a dot d x dot d x. ये रहा मामला पानी, चालू करते हैं। देखो एक वही पॉज करो, खुद करो, नहीं हो आके देखो, ठीक है। मैं क्वेश्चन चालू करता हूँ। देखो भाई ये क्वेश्चन बहुत जरूरी है, ये हमें लॉग की प्रॉपर्टी रिमाइंड करा रहा है। क्या करा रहा है, लॉग की प्रॉपर्टीज। वो लॉग की प्रॉपर्टीज जो हम भूल गए हैं क्योंकि बार बार क्वेश्चन में नहीं लग रही, सौ दो सौ क्वेश्चन करते हैं, एक दो में लगती है, दिमाग से उतर जाता है। तो यहाँ पे मेनली लॉग की प्रॉपर्टीज लग रही है। कौन कौन सी प्रॉपर्टी लग रही है, पहले की बात करते हैं। हमें पता है भाई लॉग एक्स की पावर एन है, लॉग के अंदर कोई भी चीज की पावर एन है, ये एन क्या आ जाता है, सामने आ जाता है, ये एन क्या आ जाता है, सामने आ जाता है। तो उल्टा भी तो होगा भाई, जो जो बाहर लॉग के साथ मल्टीप्लाई में है वो ऊपर पावर में आ जाएगा, आया ना। तो उसी प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करते हुए ये थ्री ए जो है लॉग के साथ मल्टीप्लाई में है, ये ऊपर एक्स की पावर में आ जाएगा, ये थ्री एक्स जो है लॉग के साथ मल्टीप्लाई में है, ये ऊपर ए की पावर के ऊपर आ जाएगा। तो इस तरीके से मेरा क्वेश्चन चेंज हो गया, ये मेरा बन गया ई की power log x three a plus e की power log a three x dot d x. पर आधे बच्चे कहेंगे अब यार भैया क्वेश्चन तो इजी करना था, आपने तो और हार्ड कर दिया, पावर की कोई पावर है, उसके अंदर कोई चीज़ और उसकी भी पावर है, ये तो और गंदा हो गया क्वेश्चन, ऐसे थोड़ी होगा यार, आप तो चीटिंग कर रहे हो। तो बेटा क्वेश्चन ईजी हो गया है, दिक्कत यह है कि आपको प्रॉपर्टी नहीं याद। एक पहले बेसिक बात याद रखना, जो भी हम calculus के अंदर Mathematics के अंदर लॉग पढ़ते हैं वहाँ बेस ई होता है, और जो मैथम फिजिक्स के अंदर हम जो लॉग पढ़ते हैं वहाँ बेस टेन होता है, कैलकुलेशन वाला फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, है ना। इवन अकाउंट्स वगैरह में भी जब भी हम लॉग लेके आते हैं तो बेस टेन लेते हैं, पर Mathematics calculus के अंदर हमारा बेस क्या है, हमारा बेस क्या है, ई है, जैसे यहाँ लिखा नहीं है यहाँ, लेकिन बेस ई है, याद रखना। तो ये प्रॉपर्टी बेस ई वाले के लिए है। क्या प्रॉपर्टी है कि ई की पावर अगर log x है तो e से log एक तरीके से मान लो कट गया और सिर्फ x बचता है। अगर e की पावर log x है तो मान लो e से log कट गया और सिर्फ x बचा। इस हिसाब से भाई हमारा यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे e से log कटा मेरा आ गया x की पावर थ्री ए प्लस e से log कटा यहाँ मेरा आ गया a की power three x dot d x, x की पावर थ्री है, वही कांस्टेंट x की पावर n वाला फॉर्मूला हो गया। तो मेरा आ गया x की power three a plus one upon जो भी पावर में आए वही सेम चीज नीचे लिख दिया करो। A की पावर x, a की पावर x का क्या आएगा भाई, a की power x log a plus c। अच्छा, लेकिन थ्री एक्स का क्या करना पड़ेगा, फर्दर करना पड़ेगा, क्योंकि a की पावर x का फॉर्मूला लगाया है, a की पावर x के लिए थ्री एक्स को हमने x माना होगा, थ्री एक्स का फर्दर करेंगे तो नीचे आ जाएगा थ्री। एक बार मैं दोबारा बोल देता हूँ, देखो ये तो क्लियर है x की पावर n वाला फॉर्मूला, ये तो बहुत ही इजीली हो गया। एक बार इसके बारे में बात कर लेते हैं भाई, ये a की पावर थ्री एक्स से नहीं पता फॉर्मूला, तो इसे मैंने क्या मान लिया, a की पावर x मान लिया, इसे मैंने a की पावर x मान लिया। A की पावर x का फॉर्मूला क्या होता है, a की पावर x अपॉन में log a, पर थ्री एक्स को मैंने x माना है तो थ्री एक्स को मुझे फर्दर करना पड़ा। ठीक है भाई, ठीक, पॉज करके उतार लेंगे। ठीक है, चलो भाई सेवंथ क्वेश्चन, x की power x square, sorry x square upon x square plus one dot d x. हाँ, अब एक और बात सुनो, देखो मैथ्स ना बहुत प्यारी चीज़ है, बहुत सुंदर चीज़ है, Mathematics में एक्सेप्शन नहीं होते। तो मैं इस क्वेश्चन में एक बात बता दूंगा भाई, इस तरीके के क्वेश्चन कैसे करने हैं, इस तरीके का जो भी क्वेश्चन आए वो इसी तरीके से करना। बात क्या है, बात यह है कि अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में x की, x या वेरिएबल की मैक्सिमम पावर सेम है तो जो ऊपर है वही चीज नीचे बना दो, वही चीज ओहो ऊपर बना दो।
वही चीज ऊपर बना दो। अच्छा देखो ये बेवकूफ़ी मत करना, अभी इस बारे में बात करता हूँ मैं, बहुत क्लियरली एक बात बताता हूँ, एक बेवकूफ़ी मैं नहीं चाहता कोई करे। मान लो x square upon x square plus one है, अभी मैंने क्या बोला भाई, Integration में आ, बांटने की आदत डाल दो कि ऊपर वाला सारा बढ़ जाता है, नीचे वाली चीज आती है। ये बेवकूफ़ी मत करना, बहुत से बच्चे करते हैं। ये ऐसे लिख लेंगे और ये ऐसे लिख लेंगे और उन्हें हो जाएगी काला पानी की सजा, अंडमान निकोबार आइलैंड पे भेज देंगे उन्हें हम, है ना, काल कोठरी के अंदर। बेटा नहीं होगा ऐसा। Denominator, denominator will never splits, ठीक है भाई, डिनोमिनेटर कभी स्प्लिट नहीं होता, चाहे ऐसे हो चाहे ऐसे हो, आप ऐसे नहीं है ये x upon A plus Y upon B ले लेंगे, हिस्सेदारी हो जाएगी। अरे नहीं यार बेवकूफ़ हो, अगर कोई ऐसा कर रहा है तो उसके लिए ये बात है, ऐसा थोड़ी होगा यार। ये आ जाएगा ए अपॉन ए इंटू बी, ये आ जाएगा ए एक्स, ये आ जाएगा बी ओ बी एक्स, ये आ जाएगा ए वाई। अरे भाई कहाँ मैथमेटिकली ये दोनों चीजें इक्वल हैं, जमीन आसमान का फर्क है इनमें। तो ध्यान रखना, डिनोमिनेटर विल नेवर स्प्लिट। ये गलती इतनी ज्यादा मैं देखता हूं कई बार टॉपर बच्चों से भी, तो ये गलती कोई नहीं करेगा, ठीक है। अच्छा बैक टू द क्वेश्चन, हमने क्या डिस्कस करा कि भाई, कि भाई जो अगर हमारे ऊपर नीचे पावर सेम है, जैसे यहाँ भी पावर टू है यहाँ भी पावर टू है, तो जो नीचे है वही ऊपर बना दो, जो नीचे है वही ऊपर बना दो। तो भाई नीचे क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस वन है, तो ऊपर भी हम क्या कर देते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस वन बना देते हैं। लेकिन हम Mathematics कर रहे हैं, काला जादू नहीं कर रहे, ओम भट स्वाहा वन प्रकट हो जा, ऐसा नहीं कर सकते भाई। अगर ये प्लस का वन कहीं से भी आया है तो हमें मैथम-, हम Mathematics क्योंकि कर रहे हैं तो हम, हमें उसका एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा कि ये प्लस का वन कहाँ से आया है। ये प्लस का वन ऐसे आया कि हम माइनस का भी वन लेके आ गए, क्या हुआ इससे, plus one minus one zero, zero, फर्क ही नहीं पड़ा जीरो ऐड करने से। तो भाई अगर प्लस का वन लाए हो तो माइनस का वन भी लाना पड़ेगा, ऐसे ही मल्टीप्लाई में कुछ लाए हो डिवाइड में भी लाना पड़ेगा। Mathematics कर रहे हैं, काला जादू नहीं, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। तो अपन लोग क्या करेंगे, इस पार्ट को एक चीज मान लेते हैं और अब स्प्लिट कर देते हैं ऊपर वाले को। अभी भी हम न्यूमरेटर को स्प्लिट कर रहे हैं, डिनोमिनेटर को स्प्लिट नहीं कर रहे हैं, ये चीज माइंड के अंदर घुसाएं। तो ये मेरा आ जाएगा x square upon x square plus one minus one upon x square plus one dot d x. ये कटा मेरा, ये मेरा गया one minus one plus x square dot d x. X square plus one को वन प्लस एक्स स्क्वायर लिख लिया, ठीक है। आप सभी को क्लियर होना चाहिए, क्यों, फॉर्मूले आपको याद होंगे, नहीं याद है तो गलत बात है, ठीक है। वन का क्या हो जाएगा, खैर अभी जस्ट क्लास स्टार्ट हुई है तो गलत बात नहीं है, कोई बात नहीं, याद नहीं है कोई बात नहीं, हो जाएगा धीमे धीमे। तो वन का क्या आ जाएगा, x minus one upon one plus x square का क्या आ जाएगा, tan inverse x plus c.
खत्म, फिनिश, टाटा। ठीक है, बस इजी कैसे हो गया क्वेश्चन। ये जो है बाबा जी का मंत्र पता होना चाहिए, है ना, किस बाबा का, अभिषेक बाबा का। ठीक है, खैर ऐसा नहीं है कि मैंने ये चीज़ इन्वेंट करी है, है ना, किसी ने पता नहीं कर रखी हो, किसी मैंने ICSE की बुक में इवन लिखा हुआ देखा है ये बाकायदा कि डिग्री ऑफ न्यूमरेटर ऐसे करके उन्होंने लिखा भी था, है ना। तो ऐसा नहीं है मैंने इन्वेंट किया है, लेकिन हाँ अभी ये मंत्र आपको इस बाबा ने दिया है, याद रखना, है ना, मतलब मंत्र याद रखना कि अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में वेरिएबल की मैक्सिमम पावर सेम है तो जो ऊपर है वही, ओहो, जो नीचे है वही ऊपर बना दो। ठीक है, जो नीचे है वही ऊपर बना दो। नीचे तो बनाने का फायदा ही नहीं है, नीचे वाला तो स्प्लिट ही नहीं हो सकता ना, ऊपर बनाएंगे ऊपर वाला स्प्लिट हो सकता है। ठीक है भाई, उसके बाद हमारा जो क्वेश्चन आता है एट्थ क्वेश्चन, एक्स की power six minus one upon x square plus one dot D x. ठीक है, नया क्वेश्चन नया मंत्र। नया मंत्र क्या है, अगर, है ना, देखो यहाँ पे मैं न्यूमरेटर डिनोमिनेटर ऊपर वाला नीचे वाला हर एक वर्ड यूज कर लिया, यहाँ पे मैं सिर्फ ऊपर नीचे बोल रहा हूँ। ऊपर वाले यानी न्यूमरेटर की पावर, ऊपर वाले यानी न्यूमरेटर की पावर नीचे वाले की पावर से अगर ऊपर वाले की पावर, ऊपर वाले की पावर नीचे वाले की पावर से ज़्यादा हो, ठीक है, अगर ऊपर वाले की पावर नीचे वाले की पावर से ज़्यादा हो तो डिवाइड कर दो, तो डिवाइड कर दो। अगर ऊपर वाले की पावर नीचे वाले की पावर से ज़्यादा हो तो डिवाइड कर दो, आंसर आ जाएगा। अच्छा देखो भाई, एक चीज़ मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ, ये मैंने बात बता दी है, ये बात बिल्कुल करेक्ट है, बात एक परसेंट गलत नहीं जाएगी कभी भी क्वेश्चन में। लेकिन ना कई बार क्या होता है कि हमें शॉर्टकट में हम करना पसंद करेंगे, डिवाइड से थोड़ा सा लंबा जाता है पर क्वेश्चन हो जाता है। लेकिन कई बार हम क्या करते हैं, बिना डिवाइड के भी वो क्वेश्चन कर सकते हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूँ, मान लो क्वेश्चन ये होता तो मैं यहाँ पे ये नीचे वाला दिमाग ना लगाता, एक बार को मैं लिख देता कि भाई x की पावर सिक्स जो है एक्स स्क्वायर का क्यूब हो गया माइनस वन का क्यूब, नीचे एक्स स्क्वायर माइनस वन है। ठीक है, आ, इसे जब मैं खोलूँगा तो ये मेरा हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ए का ए क्यूब माइनस बी क्यूब का फॉर्मूला ए माइनस बी, ए का स्क्वायर, मतलब यहाँ पे चीज़ें बनेंगी, नीचे भी एक्स स्क्वायर माइनस वन आएगा, ये कट जाएगा। हम ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं? लेकिन तब कर सकते हैं फॉर्मूला बन रहा हो। अगर फॉर्मूला नहीं बन रहा तो, तो भाई मजबूरी है, फॉर्मूला तो अब नहीं बन रहा, काटा पीटी कुछ होगी नहीं, मजबूरी है, ये वाली बुद्धि लगानी पड़ेगी, ऊपर वाले की पावर नीचे वाले से ज़्यादा है, डिवाइड कर दो, ठीक है। तो अगर फॉर्मूला नहीं बन रहा तो ये वाली बुद्धि लगा ली, है ना। अगर फॉर्मूला बन रहा होता तो क्या ये वाली बुद्धि लगाने पे गलत आ जाएगा? नहीं भाई, डिट्टो डिट्टो सेम आंसर आएगा, ठीक है। तो डरना नहीं है, जो मंत्र बता दिया बेटा हमेशा काम आएगा, ठीक है। जो मंत्र बता दिया वो हमेशा काम आएगा, है ना। तो अगर फॉर्मूला आपको दिख रहा है बनता हुआ कोई तो बना दो, नहीं दिख रहा तो भाई मंत्र याद तो है ही आपको कि भाई अगर ऊपर वाले की पावर हमारी नीचे वाले से ज़्यादा हो तो डिवाइड कर देंगे। डिवाइड करना आई थिंक सभी को आता होगा। एक्स स्क्वायर प्लस वन से हम एक्स की पावर सिक्स माइनस वन को हम डिवाइड कर देंगे। देखो बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होता है, एक्स की सबसे बड़ी पावर से सबसे बड़ी पावर को काटने के सपने देखो कि यहाँ एक्स की पावर टू है तो इस समय एक्स की पावर सिक्स को काटना है। सपने क्या देखने हैं, पूरे करने हैं। तो एक्स स्क्वायर में किसकी मल्टीप्लाई करें एक्स की पावर सिक्स आ जाए। कुछ बच्चे एक्स क्यूब बोले थे लास्ट क्लास में, एक्स की पावर चार आंसर है यहाँ कि भाई यहाँ पे दो एक्स हैं, यहाँ छः एक्स हैं, कितना और चाहिए, चार एक्स। तो हमारा ये आ गया एक्स की पावर फोर, एक्स की पावर फोर के एक्स स्क्वायर में मल्टीप्लाई करिए आ गया एक्स की पावर सिक्स, वन में मल्टीप्लाई करिए आ गया एक्स की पावर फोर, ये हो गया माइनस, ये हो गया माइनस, ये कट गया, ये बचा माइनस एक्स की पावर फोर माइनस वन। क्लियर है, ठीक है। अब यहाँ एक्स स्क्वायर है, उस समय एक्स की पावर माइनस फोर काटना है, एक्स स्क्वायर दो एक्स हैं, हमें कितने चाहिए, दो और चाहिए, तो मेरा ये आ गया minus x square minus minus, oh sorry minus plus minus x square की एक्स स्क्वायर में करी एक्स की पावर फोर आ गया, प्लस की माइनस में करी आ गया माइनस का एक्स स्क्वायर, नीचे वाले के साइन चेंज हो जाते हैं, ये हो गया प्लस, ये भी हो गया प्लस, ये गया कट, मेरा बचा एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। उसके बाद सिंपल यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर है, सिंपल प्लस के वन के कर देते हैं, ये मेरा आ गया एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, ओ प्लस वन, साइन चेंज ये हो गया माइनस, ये भी हो गया माइनस, तो ये कट गया, बचा माइनस का टू, ठीक है। उसके बाद देखो मैं ये वाला मिटा रहा हूँ, आई होप उतार चुके हो आप, नहीं उतारे तो पॉज करो।
ठीक है, तो भाई देखो बचपन में पढ़ी हुई बातें हैं, ये क्लियरली याद रखो। ये मेरा होता है डिवाइजर, ये मेरा होता है डिविडेंड, ये मेरा होता है क्वेटेंट, ये मेरा होता है रिमाइंडर, है ना। और यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम क्या कहती है, डिविडेंड बराबर है divisor into quotient plus remainder के। डिविडेंड बराबर है divisor into quotient plus remainder के। लेकिन हमारा क्वेश्चन किस फॉर्म में है, क्वेश्चन के ऊपर ध्यान देते हैं। हमारा क्वेश्चन है डिविडेंड अपॉन डिवाइजर की फॉर्म में। क्या क्या, डिविडेंड अपॉन डिवाइजर की फॉर्म में हमारा क्वेश्चन ये है। तो हमें क्या चाहिए भाई, हमें चाहिए डिविडेंड अपॉन डिवाइजर। अगर यहाँ अपॉन में डिवाइजर लाए हैं तो यहाँ भी लाना पड़ेगा, तो यहाँ भी आ गया और यहाँ भी आ गया, ये तो कट गया, तो हमारा ये वाली चीज ये बन गया। डिविडेंड अपॉन डिवाइजर बराबर है quotient plus remainder upon divisor के। ये हमने अपनी तरफ से एक चीज बना ली जिससे हम क्वेश्चन में इसे लगा सकें, है ना। अच्छा जी, तो लगाते हैं। हमारा क्वेश्चन था ये डिविडेंड अपॉन डिवाइजर, ये मेरा क्या आ गया क्वेटेंट, यानी वो वाली चीज x की power four minus x square plus one plus remainder minus का two upon divisor, x square plus one लिखो, वन प्लस एक्स स्क्वायर लिखो, एक ही बात है, डॉट डी एक्स। और अब इसका Integration कर देंगे, क्या कर देंगे, Integration कर देंगे। X की पावर फोर का क्या बन जाएगा, x की power five upon five, x square का क्या बन जाएगा, x cube upon, three, one का बन जाएगा x माइनस टू को छेड़ेंगे नहीं, वन अपॉन एक्स स्क्वायर का आ जाएगा, one plus x square upon में जो है उसका आ जाएगा tan inverse x plus c. ठीक है भाई, बात याद रखेंगे, अगर ऊपर वाले की पावर नीचे वाले से ज़्यादा हो डिवाइड कर दो, डिवाइड करने के बाद ये वाली बुद्धि लगा लो, है ना, बचपन की है ये बुद्धि, ठीक है, तो ये बुद्धि लगा लो। ये बुद्धि लगाने के बाद क्वेश्चन हमने इस फॉर्म में ब्रेक कर दिया और हमारा आंसर आ गया। क्या हो गया, हमारा आंसर आ गया। ठीक है भाई, फिर देखते हैं इसके बाद अगला क्वेश्चन। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाइन्थ। नाइन्थ क्वेश्चन है हमारा e की पावर सिक्स है, फाइव है, सिक्स log x minus e की power five log x upon e की power five log x minus e की power three log x dot d x. ठीक है भाई, तो ये क्वेश्चन कैसे करना है, इससे मिलता जुलता अभी हमने एक क्वेश्चन देखा था, है ना। कौन सा वाला क्वेश्चन, ई की power three x log a करके था, है ना, एक्स की power three a log x, और मतलब क्वेश्चन नंबर दो या तीन क्वेश्चन बैक आप देखोगे यही था। तो वही लॉग की प्रॉपर्टीज लगनी है मेन मेन इसके अंदर, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना हमें, लॉग की प्रॉपर्टीज लगनी है, है ना। भाई पहले वाली कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, जैसे हमने डिस्कस करा कि भाई लॉग में कुछ भी आगे हो वो ऊपर पावर में आ सकता है। तो मेरा आ गया ई लॉग एक्स की power six minus e log x की power five upon e log x की power five minus e log x cube dot d x. E से लॉग क्या होगा बेटा, कट जाएगा, और हमारा क्या बचेगा, जो भी लॉग के अंदर है हमारा सिर्फ वो बचेगा। तो हमारा बचा ऊपर एक्स की पावर सिक्स माइनस एक्स की पावर फाइव अपॉन एक्स की power five minus x cube dot d x. ठीक है भाई, उसके बाद कॉमन ले लेते हैं। ऊपर से हमारा क्या कॉमन आ गया, ऊपर से मेरा एक्स की पावर पाँच कॉमन आ गया, अंदर बचा एक्स माइनस वन। नीचे से मेरा क्या कॉमन आया, नीचे से मेरा आ गया एक्स की पावर थ्री कॉमन, अंदर बचा x square minus one dot d x. इससे जो है ऊपर वाला काटेंगे, बच जाएगा एक्स की पावर पाँच में से तीन गया दो, एक्स माइनस वन अपॉन ये क्या है नीचे x square minus one. X square minus one को हम लिख सकते हैं x minus one x plus one, ये कट जाएंगे डॉट डी एक्स। इसके बाद भाई हमारा क्वेश्चन में क्या बचा, हमारा क्वेश्चन में बचा है x square upon x plus one dot d x. देखो भाई नीचे वाले की पावर ऊपर वाले से कम है या फिर ऊपर वाले की पावर नीचे वाले से ज़्यादा, हम सीधा डिवाइड कर सकते हैं। मैंने क्या बोला, डिवाइड कर दो, आंसर हंड्रेड एंड टेन परसेंट सही आएगा। हाँ जी, back to the question again, mic निकल गया था मेरे पैर में अड़के। हाँ जी, तो मैं कह रहा था ऊपर वाले की पावर ज़्यादा है, डिवाइड कर दो, हंड्रेड परसेंट आंसर आ जाएगा। बोला है तो आएगा, झूठ तो बोलेंगे नहीं भाई, तो डिवाइड कर दो आंसर आ जाएगा, है ना। मगर हम इसे एक और तरीके से कर सकते हैं। भाई डिवाइड वाला तो आप कर ही दोगे, डिवाइड वाला तो आपको आ गया। अब मैं आपको एक दूसरा तरीका भी दिखा देता हूं, लेकिन वो देखो ऐसा नहीं है कि हर एक क्वेश्चन में लग जाए। इस क्वेश्चन के अंदर हम ये भी कर सकते हैं, हम ऊपर माइनस वन प्लस वन कर सकते हैं, ठीक है, कर तो सकते हैं, पर इसका लॉजिक क्या हुआ भैया? भैया देखो ये लॉजिक हुआ x square minus one upon x plus one dot d x. ये हमारा क्वेश्चन में हमने एक अलग पार्ट बना दिया। ये वाला plus one upon x plus one dot d x.
यहाँ पे x minus one x plus one upon x plus one dot d x plus log x plus one, ठीक है, x प्लस वन से x प्लस वन कटा, यहाँ बचा x माइनस वन, ये मेरा आ गया एक्स स्क्वायर माइनस का x, एक्स स्क्वायर माइनस का x प्लस ऐसा एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा, log x plus one plus c. Final end में सी लगाया करो, आप चाहो यहाँ भी सी लगा देते, कोई गड़बड़ नहीं थी, मर्जी है सीधा एंड में भी लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, क्वेश्चन के अंदर एक गलती है, वीडियो पॉज करके क्वेश्चन आपके आगे है पूरा, है ना, क्वेश्चन पूरा का पूरा आपके आगे है, वीडियो पॉज करके गलती देखो, मैं तो अभी बता रहा हूँ। गलती यह है कि हमने बहुत पहले ही आपको बोला कि जब भी लॉग के अंदर कुछ भी आएगा वो मॉड में आएगा, जब भी लॉग के अंदर कुछ आएगा वो मॉड में आएगा, ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है भाई, आधा नंबर जाता है इन बातों पे, है ना। ये मेरा आ गया आंसर, क्लियर है, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन हो गया, है ना, लॉग की वही प्रॉपर्टी लगी, बस आगे जाके थोड़ा एक्स्ट्रा काम करना पड़ा है क्वेश्चन के हिसाब से, ठीक है। आ, मेरे हिसाब से आ, मैं अगर देख सकता हूँ जो मैंने क्वेश्चंस आप लोगों के लिए निकाल के रखे हैं उसमें ये जो है आखिरी क्वेश्चन था हमारा अलजेब्रा का। अब जो हम बेसिक Integration कर ही रहे हैं उसमें थोड़ी सी ट्रिग्नोमेट्री का भी यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि जैसे मैंने बोला ICSE वालों ने तो पहली ही एक्सेस ट्रिग्नोमेट्री के दे दी, मेरे हिसाब से ये गलत है। अगर मैं एक भी ट्रिग्नोमेट्री ना कराऊं तो सब्स्टिट्यूशन में दिक्कत आ जाएगी, तो थोड़ा बहुत बेसिक लेवल पे ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन हमें देखने पड़ेंगे। तो अब हम ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन चालू करते हैं। Sine square x minus cos square x upon sine square x into cos square x dot d x. अरे भाई ये तो इजी क्वेश्चन है, है ना सर? इजी क्वेश्चन है भैया, है कैसे इजी है? अरे आपने ही तो बताया भाई ट्रिग्नो Integration में तैयार हो जाओ ऊपर वाली चीज़ों को बांटने के लिए, हम तो बांट देते हैं इसे। क्या बन गया हमारा? Sine square x upon sine square x dot cos square x minus cos square x upon sine square x into cos square x और इन सब के साथ डी एक्स। अब तो देखिए क्या, ये कटा ये कटा, देखो भाई काटा पीटी के निशान लगाने नहीं चाहिए। अगर आप एनसीईआरटी देख लो या कोई भी बुक उठा लो, एग्जाम्पल्स उठा के देख लेना, आप किसी भी एग्जाम्पल में ऐसे कट लगता हुआ नहीं देखेंगे, ठीक है। मैं आप बन लगा देता हूं जिससे आप लोगों को दिख जाए कि क्या कटना है, पर हकीकत में ऐसे कट नहीं लगाने चाहिए, ठीक है। हमारे यहाँ पे बचा वन अपॉन कॉस स्क्वायर, जो कि ऊपर जाके क्या बन गया सेक स्क्वायर, कॉस स्क्वायर ऊपर जाके क्या बन गया सेक स्क्वायर, और ये मेरा जो साइन स्क्वायर है वो ऊपर जाके मेरा क्या बन गया cosec square dot d x. बहुत बढ़िया बात हो गई है। तो सेक स्क्वायर का Integration tan x, हे हे। ठीक है, माइनस कॉसेक स्क्वायर का integration cot x plus c, ये आ गया tan x plus cot x plus c. Easy question. हाँ, जिम, जो भी जिम के फैन है बोलते हो ना वजन उठाते हुए लाइट वेट, ऐसे इजी क्वेश्चन। ठीक है, ग्यारहवा question, sec square x upon cosec square x dot d x, sec square x upon cosec square x dot d x. यार मजा नहीं आया क्वेश्चन, बहुत इजी है। कैसे बहुत इजी है, पता ही तो होने चाहिए, टेंथ के ही तो फॉर्मूले चाहिए हमें। कॉसेक स्क्वायर ऊपर जाके क्या बन गया, sine square x, sec square नीचे आके क्या बन गया, cos square x dot d x. Sine upon cos बच्चा बच्चे को पता है क्या होता है, tan square x dot d x. पर यहाँ तो पिट्टूस हो गया मामला भाई, टेन स्क्वायर एक्स बन गया, टेन स्क्वायर एक्स का तो Integration आता ही नहीं है हमें, है ना। टेन स्क्वायर एक्स छोड़ो भैया, आपने तो बोला था टेन एक्स का भी Integration का फॉर्मूला इस एक्सरसाइज में यूज नहीं होगा, यहाँ तो टेन स्क्वायर एक्स आ गया, कैसे करें, चेन रूल का तो सवाल भी नहीं उठता, याद रखना। तो यहाँ पे यार क्यों दिमाग लगाएं इतना हम, टेन स्क्वायर क्या होता है, sec square x minus one, simple. Class tenth, tenth के फॉर्मूले, टेन स्क्वायर एक्स बराबर होता है sec square x minus one, बहुत ज्यादा यूज होने वाला है पूरे इसमें। मैं फॉर्मूला लिख के दिखा देता हूँ क्या होता था, ये होता था one plus tan square x is equal to sec square x, ये आइडेंटिटी होती हुआ करती थी। वन प्लस टेन स्क्वायर जो है सेक स्क्वायर हो गया, one plus cot square cosec square हो गया, sine square plus cos square one हो गया, है ना। साइन कॉसेक का उल्टा होता है, आ, सेक कॉस का उल्टा होता है, टेन कॉट का उल्टा होता है। ये टेंथ के फॉर्मूले बहुत यूज हो रहे हैं भाई, है ना। अभी इलेवंथ के भी होंगे, आने दो थर्ड एक्सरसाइज, ठीक है। सेक स्क्वायर एक्स का पता है टेन एक्स, वन का पता है एक्स प्लस सी, खत्म मामला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्थ कुछ, चलो भाई last question twelfth, two minus three sine x upon cos square x dot d x, ठीक है। Two minus three sine x upon cos square x, चालू करते हैं। दो के नीचे कॉस स्क्वायर अलग आ गया, कह तो रहा हूं बांटने के लिए तैयार रहो, ऊपर वाला बटेगा, हर बार बट रहा है, कितने क्वेश्चन हो गए हैं बटने वाले, तैयार रहो इस चीज के लिए। ऊपर क्या आया, three sine x upon cos square को मैं क्या cos x into cos x लिख लूं, है ना? भाई कॉस स्क्वायर का मतलब क्या है? कॉस एक्स की दो बार मल्टीप्लाई, तो कॉस स्क्वायर को मैंने cos x into cos x लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हमारा जो ये कॉस स्क्वायर है ये ऊपर जाके मेरा क्या बन गया, ये मेरा बन गया टू सेक स्क्वायर एक्स, ये मेरा क्या बन गया टू सेक स्क्वायर एक्स, है ना, माइनस ये क्या चीज हुई साइन अपॉन कॉस, ये तो टेन एक्स हो गया, अपॉन में कॉस क्या हो गया सेक सेक एक्स हो गया, डॉट डी एक्स। ये तो भाई फॉर्मूले बन गए, कैसे फॉर्मूले बन गए हैं, sec square x to tan x, constant छेड़ना ही नहीं है, be it derivative be it integration, constant तो छेड़ना ही नहीं है मल्टीप्लाई वाला। माइनस का three tan x sec x क्या हो गया मेरा सेक एक्स, सिंपल फॉर्मूले, प्लस का सी। अब भाई देखो मैंने तो लास्ट क्वेश्चन बोल दिया, इस बात का मतलब ये नहीं है कि formula-based integration पूरी तरीके से खत्म हो गया। अभी भी कुछ गिने चुने ऐसे क्वेश्चन हैं जो आप लोग लगाओगे नहीं हो पाएंगे, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन वो हैं जो कि इनके दम पे हो जाएंगे। हमारी जो है अभी टॉपिक वाइज एक करके चल रही है सीरीज, हम अभी उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं। एक जब हमारे सारे टॉपिक कवर हो जाएंगे हम एक, एक और वीडियो बनाएंगे कि भैया गिने चुने गंदे क्वेश्चन जो कि एग्जाम में आ जाते हैं पर हिला कोई नहीं पाएगा वो क्वेश्चन को, ठीक है। तो बेसिक Integration के अंदर इक्के दुक्के वो क्वेश्चन है, कराने को अभी भी करा दूं, लेकिन नहीं, आप अभी ये करें। इसके बाद आप लोग जो हैं अगर ICSE के हैं आप अपनी बुक की सेकंड एक्सरसाइज करें, एनसीईआरटी के हैं मतलब CBSE वाले अपनी बुक की फर्स्ट एक्सरसाइज करें, यूपी बोर्ड वाले हैं तो एनसीईआरटी ही लगी होगी, और किसी बोर्ड का कोई हो तो मेरे को नहीं पता, मेरे को तो ये तीन मालूम है, तो मैंने उसके हिसाब से बोल दिया है, ठीक है। बात रही कंपटीशन की, अगर कोई कंपटीशन में है और जस्ट Integration स्टार्ट करना चाहते तो ये वीडियो उसके लिए बहुत बढ़िया है, है ना। लेकिन कंपटीशन वालों को क्लियर कर देता हूँ, नहीं अभी बहुत ज़्यादा यात्रा च-, चलनी है आप लोगों को, ठीक है। तो हम वीडियो को यहीं एंड करते हैं। हमारी इसके बाद नेक्स्ट वीडियो आएगी सब्स्टिट्यूशन के ऊपर, Integration बाय, अ, सब्स्टिट्यूशन मेथड, ठीक है। जय हिंद।